नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti creation में। कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको रुमाल रियूज के दो मस्त आइडियाज़ बताने वाली हूँ, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो देखिए चलते हैं अपने पहले आइडिया की तरफ। तो हम बढ़ते हैं आइडिया नंबर 1 की तरफ। तो यहाँ पर मैंने ये रुमाल लिया हुआ है और इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और ये मैंने एक ज़िप ली है। ज़िप को इस तरह से रखेंगे बीचों बीच और इसको स्टिच करेंगे, दोनों साइड स्टिच करेंगे। तो पहले हम एक साइड स्टिच कर लेते हैं इस तरह से। देखिए मैंने इसको यहाँ पे स्टिच कर लिया। अब इसको इस तरह से रखेंगे और इस पर फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पर हम इसको इस तरह से रख के इसके ऊपर प्रेस स्टिच लगा देते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से लगा दिया यहाँ पे प्रेस स्टिच। अब सेम प्रोसेस से हम दूसरी तरफ स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर पहले हम इसको इस तरह से स्टिच करेंगे, यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगा देंगे पूरे में, पूरी ज़िप पे हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ देखिए हमने पूरी ज़िप को सिल दिया। अब हमें इस पर फिनिशिंग की सिलाई लगानी है, तो इसके लिए हमने इसको बीच से ओपन कर दिया और यहाँ फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे। तो जैसे हमने पहले साइड पे लगाया था उसी तरह से हम दूसरे साइड भी स्टिच लगा देते हैं। तो यहाँ देखिए हमने दोनों तरफ स्टिच लगा दी। अब हम इसमें रनर अटैच करेंगे। तो ये रनर को मैंने इस तरह से अटैच कर दिया। अभी इसको हम पूरा निकाल के फिर से इसको डाल लेंगे तो हमारी दोनों तरफ जिप लॉक हो जाएगी और इसको इस तरह से हम टर्न कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने जहाँ से जिप अटैच करी है वहाँ से इसको स्टिच करते हुए कॉर्नर तक लाना है, यानी कि यहाँ पे हमें तिरछी सिलाई लगानी है। तो यहाँ हम इधर देखिए तिरछी सिलाई लगा देते हैं इस तरह से। इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी तिरछी सिलाई लगाएंगे। जिप के पास से हमें सिलाई रखनी है और कॉर्नर तक लगा देना है। तो ये देखिए हमने इसको यहाँ इस तरह से लगा दिया। अब ये जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक बच रहा है उसको हम इस तरह से कट कर देंगे, दोनों साइड से कट करेंगे इस तरह से, और इसको कॉर्नर से पकड़ के इस तरह से रखेंगे और लगभग 1 इंच जितना अंदर छोड़ते हुए हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे और इसे कट कर देंगे। अभी जो पार्ट हमने कट किया है इसी को हम दूसरे साइड रखेंगे और इसी के मेज़रमेंट से हम दूसरी तरफ भी सिलाई लगा देंगे, जिससे कि हमारे इक्वल रहेगा। तो यहाँ देखिए हमने इस तरफ भी सिलाई लगा दी।
और इसको कट कर लेंगे। अब इसको हम टर्न करेंगे और ये एक प्यारा सा पाउच बन के हमारा तैयार है। बहुत ही क्यूट सा पाउच बना है हमारा। I hope कि ये आइडिया आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो देखिए यहाँ ये बन के तैयार हो गया। अब हम चलते हैं अपने आइडिया नंबर 2 की तरफ। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से एक दूसरा हैंकी लिया हुआ है और उसको भी हम इस तरह से रखेंगे। और यहाँ देखिए हमने निशान लगा लिया है, हमें 1.5 जितना छोड़ना है और 1 इंच हम यहाँ पे इधर निशान लगा लेंगे। तो यहाँ हमने इसको बॉक्स शेप में ड्रॉ करके इसे कट कर लेना है। इसको इस तरह से जो हमने निशान लगाया है उसे कट करके निकाल देंगे और इसी मेज़रमेंट से हमें दूसरे कॉर्नर पे भी निशान लगा के कट कर लेना है। आप चाहें इसी को रख के जो हमने फैब्रिक कट किया है इसी को रखेंगे और इसी के अकॉर्डिंग हम इसको भी कट कर लेंगे। हमने इसको इस तरह से कट कर लिया। अब हमने ये ज़िप ली, ज़िप का रनर निकाल दिया और इस तरह से हमने इसमें सिलाई लगा दी। यहाँ पर भी हम दूसरे साइड भी सिलाई लगा देंगे और इसको बीच से ओपन करके यहाँ पे हम प्रेस स्टिच लगा देते हैं। दोनों तरफ हमने प्रेस स्टिच लगा दी। अब हम रनर को अटैच करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम रनर डालते हैं। यहाँ पे हमने इसमें रनर डाल दिया और इसको इस तरह से पकड़ के खींचेंगे और दूसरी तरफ निकाल देंगे, जिससे कि दोनों तरफ जिप लॉक हो जाएगी। और यहाँ पर हम फिर से इसमें रनर अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसमें रनर डाल दिया है। अब हम इसको टर्न करेंगे। उसको हमने इस तरह से टर्न किया और अब ये जो हमने छोड़ा हुआ है यहाँ पर हम इसमें नीचे की तरफ एक प्लेट डालते हुए छोटी सी प्लेट डालेंगे और सिलाई लगा देंगे। और इसको हमने इस तरह से सिल दिया। इसके बाद हम इसको टर्न करेंगे और देखिए ये हमारा एक और बढ़िया सा पाउच बन के तैयार है। दोनों ही बहुत क्यूट पाउच बने हैं, लेकिन इसका डिज़ाइन थोड़ा सा अलग है और उसका डिज़ाइन थोड़ा सा अलग है। तो I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.